नमस्ते दोस्तों, मैं समीर गोयल जैपुर्दा पिंक सिटी चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ आज मैं अपनी किचिन में बना रहा हूँ पनीर के एक बहुत ही बढ़िया और बेहत पसंद की जाने वली डिश कड़ा ही पनीर ये आम तोर पर तीन वराइटीज में बनाई जाती है ड्राय, सेमी ड्राय और ग्रेवी में हम इसे आज सेमी ड्राय बनाने वाले हैं हाईए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए एक इंच साइज के चौकोर टुकडों में कटा हुआ 200 ग्राम पनीर चौकोर टुकडों में कटे हुए 2 प्याज चौकोर टुकडों में कटी हुई 1 शिमला मिर्च ठिक ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए 2 छोटे चमच साबुत धनिया दो सूखी हुई साबुत लाल मिर्च 3 प्याज पीसे हुए 4 टमाटर प्यूरी बनाए हुए एक छोटा चमच अग्रक का पेस्ट एक छोटा चमच लहजुन का पेस्ट दो छोटे चमच हरी मिर्च का पेस्ट स्वाद अनुसार नमाक आदा छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर आदा छोटा चमच गरम मसाला चुताया छोटा चमच हल्दी पाउडर दो बड़े चमच तेल और छोटे टुकणों में कटा हुआ दो छोटा चमच हरा धनिया कडाही पनीर बनाने की शुरूआत हम ग्रेवी से करेंगे इसके लिए एक कड़ाही में दो चम्मच तेल गर्म कर लीजिए और इसमें अदरक लहसुन का प्यस्प डाल कर दो मिनट के लिए भून लीजिए अब इसमें पिसे हुए प्याज डाल दीजिए और सुनेरा भूरा होने तक भून लीजिए जब तक प्याज पक रहा है तब तक एक पैन में साबुद धनिया और साबुद लाल मिर्च ड्राय रोस्ट कर लीजिए ताकि ये अच्छी खुश्बू देने लगे जब प्याज पक जाए तब इसमें ड्राय रोस्ट किये हुए मसाले, टमाटर फ्यूरी, हरी मिर्च का पेस्ट, नमक और हल्दी पाउडर डाल कर अच्छी तरह मिला लीजिए साथ ही इसमें शिमला मिर्च और चौकोर टुकडों में कटे हुए प्याज भी डाल दीजिए और 10 मिनट इसे मध्यम आज पर पकने दीजिए जरूरत हो तो इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं और इसे ढखकर पका सकते हैं अब इसमें लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला डाल कर अच्छी तरह मिला लीजिए और 5 मिनट कम आज पर पकने दीजिए ये देखिए मसाला पक कर तैयार हो गया है अब इसमें पनीर डाल कर मिक्स कर लीजिए और इसे धनिया पत्ती से गार्निश कीजिए बहुत ही बढ़िया कड़ाही पनीर बनकर तैयार हो गया है आप इसे रोटी, पराठा या नान के साथ गर्मा गरम सर्व कीजिए कड़ाही पनीर की यह रेसिपी आप हमारी वेबसाइट जैपुर्दपिंकसिटी.com से हिंदी में प्रिंट भी कर सकते हैं हर शनिवार मेरी नई रेसिपी हिंदी में देखते रहने के लिए मुझे जैपुर्दपिंकसिटी चैनल पर प्री सब्सक्राइब कीजिए कर दो